नमशकार दोस्तों मैं इंकुर उपाथ क्या है स्वावत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसिस में दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक हमारे व्यूवर है जो की कंटीनिव एजिस लॉजिस्टिक के स्टॉक के ऊप सब्सक्री के ऊपर कमेंड करने सबसे पहले मैं इस इस टॉकर आपके साथ लिवेल शेर करना चाहता हूंनननहीं को बगे Babi और प्रम बदी कंटीन के ऊपो क्लोजिल धिता हूं दिखाए एक मन्त में देखें तो अर्मोस्ट फ्लैट है कुछ ट्रेड नहीं हो रहा है एक आल बार पीच में उचार माता है तीन महीने में एक चीज मुझे अब आते हैं कल के लिए इंपोर्टन चीज में तो कल सबसे पहले तो भारत की सबसे बड़ी कंपनी रिलाइंस अपने स्टॉक अपने रिजल्ट्स पर एक्शन देगी एक कमेंट आया था कि भाई आप रिलाइंस के नंबर्स को जितना अच्छा बता रही है उतने अच्छे आय नहीं है तो मैं यहाप इतना बोलूँगा कि भाई कमपनी ने जो प्रॉफिट पोस्ट कराया ना रिलाइंस ने वो सिंपल आपको मैं बताना चाहूँगा exactly कितना पेश कराया और मार्केट की एक्सपेक्टेशन क्या थी वो समझाऊँगा मैं आपको फिर आप खुद मुझे बताना प्लीज अगर आप वीडियो देख रहे होंगे तो आप कमेंट जरूर करना की नंबर्स अच्छे हैं लिटरल यह रही है रिलाइंस ने अब आप मुझे बताईए एक्सपेक्टेशन से जादा है नहीं है अच्छा है नहीं है मैं तो सिंपल नंबर्स पर बात कर रहा हूं इससे ज्यादा कुछ नहीं बोल रहा है आईसे इसे बैंक की बात करने थर्टी परसेंट की ग्रोथ आपको यर-on-year-basis पे देखने को मि करें तो दो दिगज अपने अपने फिल्ट की दौनों नंबर्स अच्छे पेश करते हो दिखें तो मुझे लगता है कल ये मार्केट को सारा देने का काम कर सकते है वही अगर दौनों के टेक्निकल बेसिस पर बात करें तो रिलाइंस इंडस्ट्री में एक रिजिस्टेंस अगर पॉजिटिव रिएक्शन नहीं भी देता है मार्केट नीचे लाता है मार्केट जो रेंज प्ले कर रहा है वो रेंज ही प्ले होती है तो आपको दौनों स्टॉक्स बाइंस पे करने इतना समझ लीजिए लोंग तरम परपस से इना जो आइसे इसे इसे बैंक है वो म में आया है इस टॉक के पास हैना है यहांसे करीब 20-25 रुफज मार्ड रीचे यहांसे करीब 20-25 रुपे नीचे obviously और यहिए यह पहलने इक क्युग नहीं नहीं तक नहीं है और जिन्होंने यह प्लदीन दीनक है ओर just ने जालूंआ commandments के जुग हईसेटी में सब्सक्राइं क्योंकि अब जो इनका HDFC था वो अमर्ज हो जाएगा तो HDFC बैंक का लोग आएगा तो वो उसकी अप्रूवल आ चुकी है बाकी कुछ ज्यादा बड़ा है कोटक महिंद्रा बैंक के लिए शेरोल्डर अप्रूफ दापॉइंट्मेंट अब बोदर कोटक तो बड़ी कोई खबर है नहीं आपर एक स्टॉक इसके लिए आज ब्रेकिंग न्यूस आगिया औरड़ी में पूरी वीडियो डिसकस कर चुका हूँ विप्रो विप्रो ने काया कि हम इस बार 27 अप्रेल को रिजल्ट के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ विचार करने वाले यह कि टेंडर रूट आता है ओपन मार्केट आता है कितने अमांट का आता है और किस प्राइस प्राइस यह में लिए सबसे इंपोर्टेंट होगा बट यह एक डेफिनिली गुड न्यूस है विप्रो के शेयर होल्डर्स के लिए और विप्रो इसके नम नेल को महिंद्रा लोजिस्टिक एंड ट्राइड टेक्स फर्सिस्टेंट शिस्टम यह बड़ा नंबर है बैंक ओफ महारास्ट्रा महारास्ट्रा स्कूटर्स आयाइ-फल सिक्यूर्टी यह बड़े नंबर है जो कल के सेशन में आपको आते हुए दिखेंगे अपको आपक युए बड़ वचव पॉची द प्ल약 किया भारेग जो खीए काहई ल म्नाक लाँ कर वगारेब शिट